हेलो माय ब्यूटीफुल फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और आप अपना ख्याल रख रहे होंगे। वैसे आज का जो रेमेडी है वो मैं हेलो माय ब्यूटीफुल फैमिली, कैसे हो आप सब? उम्मीद है आप सब अच्छे होंगे और आप अपना ख्याल रख रहे होंगे। वैसे हैप्पी मानसून कहने का अभी तक मुझे आप लोगों को हक नहीं मिला है, क्योंकि मैं अभी तक आप लोगों के साथ शेयर नहीं की हूँ आप मानसून सीजन में कैसे आप अपना हेयर और स्किन का ख्याल रखोगे। वैसे पहली बार देख रहे होंगे ना मेरे चैनल में डायरेक्टली रोज़ वाटर को हेयर में स्प्रे करना। वैसे एक बात बताऊँ, रोज़ वाटर हमारी हेयर के लिए बहुत अच्छा है। रोज़ वाटर में बहुत सारा मिनरल्स अवेलेबल है, रिड्यूस करेगा ऑयलीनेस को। जिन लोगों का ऑयली हेयर है, आज हेयर वॉश करने से कल ऑयली लगता है, उन लोगों के लिए बहुत अच्छा है। फ्रिजीनेस को भी ट्रीट करेगा और शाइन भी ऐड करेगा। आज का जो रेमेडी है वो बहुत ही अच्छा रेमेडी है rainy season के लिए, मानसून सीजन के लिए, क्योंकि ह्यूमिडिटी बहुत ज़्यादा रहता है। हमारा जो हेयर है वो बहुत ज़्यादा हेयर फॉल होता है और hairgrowth तो मानो रुक ही जाता है, राइट। और हेयर फॉल को कंट्रोल करना बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। उसके बाद जाके आपको थोड़ा सा डिफरेंसेस लगेगा। चीज़ को करने से पहले आप अच्छे से समझिए, जानिए और उसके बाद अप्लाई कीजिएगा। पहली बात। दूसरी बात यह है, हर डीआईवाई हर किसी के लिए नहीं होता है। अगर एक बार में आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है, आप सेकेंड टाइम अटेम्प्ट लीजिए। सेकेंड टाइम मिल रहा है, नहीं मिल रहा है तो थर्ड टाइम अटेम्प्ट लीजिए। लेकिन थर्ड टाइम में भी अगर आपको कोई भी रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो आप वहीं पे उस रेमेडी को बंद कर दीजिएगा, क्योंकि वो डीआईवाई आपके लिए नहीं है। क्लियर? क्योंकि हर किसी का हेयर टाइप अलग होता है, हेयर कंडीशन अलग होता है, हेयर से जुड़ा प्रॉब्लम भी अलग होता है। इसीलिए कभी भी कोई भी डीआईवाई ना हर किसी के लिए इक्वली काम नहीं करता है। तो प्लीज़ आप मैक्स टू मैक्स तीन बार यूज़ कीजिएगा। अगर रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो फिर आप वहीं पे रोक दीजिएगा। लेकिन अगर आपको एक बार में रिजल्ट मिल रहा है देन आप उससे कंटिन्यू कीजिएगा, बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। पहले हो गया दूसरी बात। तीसरी बात यह है, इस चीज़ को आपको दो टाइप का आप यूज़ कर सकते हो। जैसे मैं हेयर आज hairmask यूज़ कर रही हूँ वैसे यूज़ कर सकते हो। लेकिन अगर आपको चाहिए थोड़ा सा कलर ऐड करना है अपनी हेयर में, आपको ग्रे हेयर का प्रॉब्लम है, तो आप इस हेयर पैक को रात में करके रखिएगा और सुबह अप्लाई कीजिएगा, तब जाके आपको एक अच्छा रिजल्ट मिलेगा। बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। एक ब्राउनिश शेड आएगा जो आपकी हेयर में डीप ब्राउन शेड आएगा आपकी हेयर में। अगर आपको कलर चाहिए तो आपको रात में ये पैक को क्रिएट करके रखना होगा, सुबह अप्लाई करना होगा। अगर आपको सिर्फ हेयर पैक यूज़ करना है तो फिर मेरे जैसा यूज़ कर सकते हो। ये पर्टिकुलरली ड्राई डैमेज फ्रीजीनेस को ट्रीट करेगा, ठीक है। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं। पहले तो हमें चाहिए कर्ड। कर्ड के बिना haircare अधूरा लगता है, लेकिन ऐसी बात नहीं है, कर्ड के बिना भी haircare होता है, लेकिन इस हेयर पैक को बनाने के लिए आपको कर्ड की ज़रूरत पड़ेगा। कर्ड जो होता है वो नेचुरली कंडीशनिंग करेगा हमारी हेयर को। कर्ड में फैटी एसिड अवेलेबल है, कैल्शियम एंड प्रोटीन भी अवेलेबल है। फैटी एसिड जो होता है डायरेक्टली ट्रीट करेगा हमारी hairgrowth को, ठीक है। उसके साथ साथ आपको दो विटामिन ई का कैप्सूल चाहिए, इसके साथ मिक्स करना है। इसके अंदर जैसे प्लम्स ना रहे, कोशिश कीजिएगा उतना मिक्स कीजिएगा। यहाँ पे आप हैंड ब्लेंडर का भी यूज़ कर सकते हैं, ठीक है। हेयर को स्मूथ करने में हेल्प करेगा, स्ट्रॉन्ग भी करता है, थोड़ा सा हाइड्रेशन भी प्रोवाइड करता है जो हमारा कर्ड होता है। ग्लॉसी इफेक्ट लाने में हेल्प करेगा। बी ट्वेल्व अवेलेबल है जो हमारी hairgrowth को डायरेक्टली प्रमोट करेगा, ठीक है। नेक्स्ट हमें चाहिए रॉ मिल्क। रॉ मिल्क का अगर आप रेगुलर बेसिक में यूज़ करते हो अपने हेयर के ऊपर तो फिर आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट देखने को मिलेगा। वैसे आपको ये जो मिल्क है उसको कलेक्ट करने का तरीका भी आज मैं बता रही हूँ। रॉ मिल्क को लाइएगा, three to four hours fridge में रखिएगा, फ्रीज़र में नहीं। उसके ऊपर एक थिक लेयर दिखेगा आपको, उसको कलेक्ट करना है थ्री टू फोर डेज़, उसके बाद इस हेयर पैक को बनाना है, ठीक है। मिल्क, मिल्क हमारे हेयर को हाइड्रेट करके रखेगा, रिस्टोर करेगा मॉइस्चर को जो कि बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हेयर में शाइन ऐड करेगा, hairgrowth को इंक्रीज़ करने में बहुत हेल्प करेगा, हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग करेगा, ठीक है। आपको कर्ड, विटामिन ई एंड उसके साथ जो रॉ मिल्क को अच्छे से मिक्स करना है, जैसे इसके अंदर कोई भी प्लम्स ना रहे। इसे यूज़ करने का तरीका भी बता दे रही हूँ। इसको पार्टिकल्स के वाइज यूज़ कीजिएगा, ड्राई हेयर में यूज़ कीजिएगा। यहाँ पे पेट ड्राई होने की ज़रूरत नहीं है आपका हेयर, ठीक है। जैसे मैं यूज़ कर रही हूँ वैसे ही यूज़ करना है। उसके साथ साथ आपको चाहिए यहाँ कॉफ़ी। यहाँ पे मैं तीन सैचेट कॉफ़ी यूज़ कर रही हूँ जो कि दो रुपया वाला। अगर आपके घर में बॉटल कॉफ़ी है तो आप यहाँ two teaspoon coffee powder use ज़रूर कीजिएगा, क्योंकि कॉफ़ी में काफ़ीन अवेलेबल है जो हमारे hairgrowth को डायरेक्टली प्रमोट करेगा और हेयर लॉस को भी कंट्रोल कर लेगा इमीडिएटली अगर आपको रिजल्ट चाहिए, ठीक है। बहुत ही अमेजिंग स्मेल था, मुझे तो लग रहा था खा जाऊं लेकिन नहीं खा सकती हूँ। उसके बाद हमें चाहिए कत्था पाउडर। कत्था डायरेक्टली ट्रीट करेगा रूट से लेकर टिप तक, वॉल्यूम ऐड करेगा, हेयर के रूट्स को स्ट्रॉन्ग करेगा, जिसके वजह से हेयर लॉस जो है वो डायरेक्टली ट्रीट होगा। ब्रेकेज को रिड्यूस करेगा, हेयर फॉलिकल्स को स्ट्रॉन्ग करेगा, healthyhairgrowth को प्रमोट करेगा, डीपली कंडीशनिंग करने में हेल्प करेगा, नरिश करेगा हमारी हेयर को, सॉफ्ट स्मूथ और बाउंसी हेयर पाने में हेल्प करेगा, शाइन भी ऐड करेगा। ओवरऑल बोलूँ तो हमारे हेयर के हेल्थ के लिए जितना ज़्यादा ज़रूरी है ये सारे चीज़ें, वो सारे चीज़ें कत्था पाउडर हमें प्रोवाइड करेगा, ठीक है। उसके बाद हमें चाहिए हिना पाउडर। यहाँ पे मैं हिना पाउडर आज पैक यूज़ कर रही हूँ। अगर आपको कलर चाहिए तो आपको इस चीज़ को रात में बना के रखना होगा कोई भी आयरन कंटेनर में, उसके बाद आपको बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा। हिना प्रीमैच्योर ग्रेइंग हेयर को प्रिवेंट करने में हेल्प करेगा। ट्रीट कर, ये एक प्लांट बेस्ड कलर है जो हमारे हेयर के लिए बहुत ज़्यादा अच्छा है। विटामिन ई अवेलेबल है जो हमारे हेयर को स्मूथ करने में हेल्प करेगा। मैक्सिमम लोगों को कंप्लेन ये रहता है कि हिना के वजह से हमारा हेयर ड्राई हो जाता है, क्योंकि आप सही तरीके से हिना को यूज़ नहीं करते हैं इसीलिए ड्राई हो जाता है। कभी इस तरीके से यूज़ करके देखिए, कभी भी आपका हेयर ड्राई नहीं होगा। एंटीऑक्सीडेंट अवेलेबल है जो हमारी hairgrowth को प्रमोट करेगा। लास्टली हमें चाहिए ग्लिसरीन। ग्लिसरीन आप लोगों को पता है एक अमेजिंग सब्सटीट्यूट है हाइलुरोनिक एसिड का, और हाइलुरोनिक एसिड वादा करता है 72 आवर्स मॉइस्चराइज करके रखने के लिए हेयर एंड स्किन को। लेकिन एक जो हमारा ग्लिसरीन है वो कभी भी 72 आवर्स मॉइस्चर नहीं करके रखता है, लेकिन हाँ 42 आवर्स तक बहुत अच्छे से मॉइस्चर करके रखता है। इस पैक को आपको 45 मिनट रखना है और नॉर्मल जैसे regular shampoo and conditioner use करते हैं वैसे ही यूज़ करना है। बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलेगा आप लोगों को, ट्रस्ट मी। भरोसा करना ज़रूरी है, पॉजिटिव रहना ज़रूरी है और कंटिन्यूटी रखना भी ज़रूरी है। अगर कोई भी डीआईवाई आपके ऊपर फर्स्ट एप्लीकेशन में आपको रिजल्ट नहीं मिल रहा है तो आप मैक्स टू मैक्स आप 3 बार ये कोशिश कीजिएगा, अगर काम नहीं कर रहा है वहीं पे रोक दीजिएगा। और इस हेयर पैक को आज ये हेयर पैक अगर आप लगाओगे तो आपका हाथ कभी भी कलर नहीं होगा। अगर आप रात में भिगो के रखोगे तो आप ग्लोव्स का यूज़ ज़रूर कर लीजिएगा, नहीं तो आपका हाथ बंदर जैसा बन सकता है, ठीक है। यहाँ मेरे हेयर का लेंथ मीडियम है, इसीलिए मैं half cup curd, half cup raw milk, 2 vitamin E capsule, 3 sachet coffee powder, या यूँ बोलूँ तो 2 teaspoon coffee powder, 2 teaspoon कत्था पाउडर, 2 टीस्पून हिना पाउडर। बहुत ही अमेजिंग रिजल्ट मिलने वाला है। अब शायद थोड़ा सा मुझे हक मिला है आप लोगों को हैप्पी मानसून बोलने के लिए। So guys, happy monsoon, wish you all the best and, uh, please be happy, be positive. बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सेल्फ लव करना, सेल्फ लव में होना। और मैं मिलती हूँ आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में। तब तक आप अपना ख्याल रखिएगा, खुश रहिएगा। Bye bye, take care, love you all.